और हमारे पास भी शोएब अख्तर थे, वसीम अकरम थे, वकार यूनिस थे, बड़े बड़े नाम थे। तो जब वो कभी वो अनफिट होते थे तो मैच नहीं खेलते थे, तो ये नहीं था कि Pakistan मैच हार जाती थी।
फास्ट बॉलर ऑलराउंडर क्यों नहीं प्रोड्यूस हो पा रहा है?
Pakistan में बहुत टैलेंट है। बात वही आ जाती है कि आपने किन प्लेयरों को डेवलप करना है, पॉलिश करना है। यहाँ पे थोड़ी सी हम मार खा रहे हैं। जैसे फ़खर को देखें, जब एशिया कप में अच्छा परफॉर्म नहीं कर सके तो अब ये मौका होता है प्लेयर को उठाने का।
अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं हिना दीदार and you are watching Geo Digital. Pakistan इस वक्त हैदराबाद यानी इंडिया में है फॉर World Cup 2023 और वार्म अप मैचेस जारी हैं इस वक्त इंडिया में। पहला मैच Pakistan ने न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला। वेल, मेरे साथ मौजूद है Abdul Razzaq, इनसे जानते हैं। अच्छा बताइएगा सर, वार्म अप मैचेस कितना इंपॉर्टेंस रखते हैं Pakistan, क्योंकि उनकी टीम की जो सिचुएशन है एशिया कप में जाने से पहले तो बड़ा कॉन्फिडेंस था कि Pakistan की नंबर वन पेस अटैक है, लेकिन अब World Cup में जाने से पहले कुछ कन्फ्यूजन्स थी, स्क्वाड अनाउंस करने में बहुत टाइम लग गया, तो पहला वार्म अप मैच हारना क्या फ़र्क पड़ेगा Pakistan टीम पर?
नहीं, देखिए ये Cricket में होता है और डेफिनेटली इम्पैक्ट तो पड़ता है। जिस तरह एशिया कप में परफॉर्मेंस दी है और इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। अगर एशिया कप जीता होता तो डेफिनेटली टीम जल्दी बन जाती। फिर भी हसन अली आए हैं, नसीम शाह फिट हुए हैं, बाकी सेम ही टीम लग रही है। और वार्म अप मैच जो होता है इसमें आपने एक्सपेरिमेंट करने होते हैं, आप उन्हें अपनी इंटेंट शो करनी होती है। Pakistan टीम को चाहिए कि वार्म अप मैच हो या इंटरनेशनल मैच हो तो अपनी इंटेंट को थोड़ा सा पॉजिटिव कर लें, और जितना पॉजिटिव करेंगे, जैसे न्यूजीलैंड ने किया, अगर Pakistan ने थ्री फोर्टी फाइव फाइव करना होता तो डेफिनेटली Pakistan स्ट्रगल करता, पर उन्होंने जिस तरह खेला तो यही Cricket की रिक्वायरमेंट है। बड़े दिल से खेलें और इंजॉय करें इंटरनेशनल Cricket और परफॉर्म करें, बस, और हम कुछ नहीं चाहते।
अच्छा, स्टार्टिंग फ्रॉम द बैटिंग, क्योंकि बैटिंग को लेकर काफ़ी कंसर्न रहता है हमेशा, लेकिन वार्म अप में क्योंकि ये एक ऐसा टेस्ट मैच होता है जिसमें टीम की प्रेपरेशन का अंदाज़ा लगाया जाता है, तो बाबर भी अच्छे फॉर्म में लगे, रिजवान भी अच्छे फॉर्म में लगे, ओवरऑल बैटिंग आपको किस तरह लगी?
देखिए बात ये है कि हर पिच के ऊपर रन्स होते हैं और आपको ये असेस करना है कि ये पिच कितने रन्स रन्सों वाली है। अगर पाकिस्तानी बैट्समैन कंफर्टेबल फील कर रहे हैं तो इसका ये नहीं मतलब कि दूसरी टीम अनकंफर्टेबल फील करेगी। और उन्होंने शो करके दे दिखा दिया कि अगर आप थ्री फोर्टी फाइव कर सकते हैं तो हम फोर्टी थ्री ओवर में कर सकते हैं। तो इसका मतलब है कि उनका वो पॉजिटिव थे, उनकी इंटेंट ज़्यादा पॉजिटिव थी, वो पिच के मुताबिक खेले। और सेकंड इनिंग्स में चेज़ करना आफ्टर फिफ्टी ओवर फील्डिंग करने के बाद, तो मैं समझता हूँ ये एक विल पावर होती है जो Pakistan को भी शो करनी पड़ेगी।
डेफिनेटली। वेल, सऊद शकील को लेकर काफ़ी बात चल रही है, लोग डिस्कस कर रहे हैं कि सऊद शकील की जो सिलेक्शन है वो एशिया कप में क्यों नहीं हुई। इस वार्म अप मैच में भी सऊद शकील ने अच्छा परफॉर्म करके दिखाया है। सो आपके इस हवाले से क्या कमेंट है?
देखिए अच्छे प्लेयर हैं और हर प्लेयर में एक पोटेंशियल होता है। फोर डे के या टेस्ट मैच के अच्छे प्लेयर हैं और वो डेवलप कर रहे हैं अपने आप को वनडे के लिए भी। पर ये डिपेंड करता है पे आपकी मैनेजमेंट पे, टीम पे कि आप प्लेयर को कैसे डेवलप करते हैं। अगर उनको कॉन्फिडेंस देते हैं तो वो अगर परफॉर्म करते हैं तो वो खेलते हैं, अगर नहीं करते तो बाहर हो जाते हैं। ये अच्छी चीज़ नहीं है। अगर आपने उनको लेकर चलना है तो उनको शुरू से मैचेस खिलाने चाहिए थे, एशिया कप भी मैचेस खिलाने चाहिए थे। और अब अगर उन्होंने अभी साठ सत्तर किया उन्होंने वहाँ मैच में, तो इसका मतलब है कि वो आपको शो कर रहा है कि जी मैं वनडे भी खेल सकता हूँ। तो अब उनको तो पता पहले भी था, एशिया कप में अपॉर्चुनिटी देते, एशिया कप में ही आप अपने World Cup के लिए तैयारी कर सकते थे। सऊद शकील को सारे मैच देते, पता चल जाता कि वो वो किस कैलिबर के हैं, वो ये वनडे में स्टेन कर सकते हैं नहीं कर सकते। तो इस तरह की जो प्लानिंग है, हम मार खाते हैं, हम एक दो मैचों में परफॉर्म नहीं करते तो बाहर कर देते हैं, तो ये अच्छा साइन नहीं है।
ठीक है जी, well now coming to the bowling unit, जिस पे हमें बहुत नाज होता है कि Pakistan दुनिया की सबसे ख़तरनाक बॉलिंग यूनिट है हमारी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली नसीम आउट हैं। और do you think Naseem के वैसे जाने से कमज़ोर पड़ गई है हमारी पेस अटैक?
देखें, हमने जो Cricket खेली है, किसी भी एक प्लेयर जाने से इतना इम्पैक्ट नहीं पड़ता। अगर आप एफर्ट करें, जान मारें, हार्ड वर्किंग करें तो आप कामयाब होते हैं। और हमारे पास भी शोएब अख्तर थे, वसीम अकरम थे, वकार यूनुस थे, बड़े बड़े नाम थे। तो जब वो कभी अनफिट होते थे तो मैच नहीं खेलते थे, तो ये नहीं था कि Pakistan मैच हार जाती थी, तो उसमें प्लेयर सारी जान मारते थे। ये पार्ट ऑफ the game है, होता रहता है। नसीम शाह जल्दी अनफिट होंगे, फिर वापस टीम में आएंगे। पर अब उस माइंड को, उन चीज़ों को अपने माइंड से निकाल देना चाहिए। अब आपकी जो टीम है यही बेस्ट है। आप इन्होंने आपने इनसे कैसे परफॉर्मेंस लेनी है, इस पे आपको आ, सोचना पड़ेगा, इस पे आपको डिस्कशन करनी पड़ेगी। पर पॉजिटिव प्लेयरों को डेवलप भी करें, उनसे परफॉर्मेंस भी लें और Pakistan का टीम भी, Pakistan टीम का नाम भी रोशन करें और World Cup जीत के ले आएँ। ये हमारी रिक्वायरमेंट है।
अच्छा, हारिस रऊफ़ की जो उन्होंने ओवर्स करवाए हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव ओवर्स हमें नज़र आए न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ वार्म अप में, तो हारिस रऊफ़ कितने लीथल साबित होंगे या क्या लग रहा है? वो शाहीन के भी एब्सेंस में वो थोड़े कमज़ोर पड़ जाते हैं या प्रेशर में आते हैं?
नहीं, ऐसी बात नहीं है, ये Cricket में होता रहता है। वार्म मैच में बॉलर थोड़ा सा रिलैक्स होता है और वो इंटेंट नहीं होती। हारिस रऊफ़ बहुत ज़बरदस्त बॉलर हैं, स्पेशली आप देखें टी ट्वेंटी में बड़ी अच्छी बॉलिंग की है उन्होंने, वनडे में बड़ा अच्छा बॉलिंग करते हैं। तो जब कम्बिनेशन बनेगा, जब ये World Cup के लिए उतरेंगे तो बिल्कुल उनको पता होगा कि जी मैंने क्या बॉलिंग करनी है, मैंने कैसे विकटें लेनी है। तो ये वार्म अप मैच से आप इनको एक्सपेरिमेंट की तरफ नहीं लेके जा सकते। वार्म अप में आपने उन प्लेयरों को चेक करना होता है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, उनको अपॉर्चुनिटी दें कि वो ज़्यादा से ज़्यादा खेलें। और हमारी प्रॉब्लम ये है कि अगर वार्म अप मैच में कोई स्कोर कर जाता है या परफॉर्म कर जाता है, ज़रूरी नहीं कि वो World Cup के मेन मैचों में वही खेले और मेन बैट्समैन को निकाल के आप प्लेयर को निकाल के उनकी जगह पे खिला दें, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये मैचेस हैं, इसमें जो परफॉर्म करें आपको नज़र में रख लें कि हाँ हमारे पास कभी भी कोई कोई अनफिट होता है, ज़रूरत पड़ती है तो ये खेल सकते हैं।
Pakistan की जर्नी इस World Cup में कितना तवील देख रहे हैं, कहाँ तक ये टीम इतनी आपको पोटेंशियल लग रही है, सेमीफाइनल फाइनल खेलेगी, क्या लगता है?
देखें, ओवरऑल हर जगह यही बातें चल रही हैं और लोग थोड़े से डिसहार्ट हुए हैं आफ्टर एशिया कप, जो Pakistan ने परफॉर्म नहीं अच्छा किया और एक मैच में अच्छा परफॉर्म नहीं किया। और शुरू उसके जब खेल रहे थे, जीत रहे थे तो सारे कह रहे थे Pakistan ये एशिया कप भी जीतेगा और World Cup भी जीतेगा। पर ये Pakistan की टीम है और इसमें सिर्फ आपने हार्ड वर्क करना है। आप पॉजिटिव रहेंगे, आपका विल पावर अच्छी होगी, आप टीम के लिए खेलेंगे, तो ये तीन चीज़ें जब आप अप्लाई करते हैं ग्राउंड में तो अल्लाह ताला मदद करते हैं और ये डेफिनेटली होता है। दो टीमें हैं, उनमें से जो हार्ड वर्क करेगा, विल पावर अच्छी होगी, टीम के लिए खेलेगा, वो कामयाब होगा।
अच्छा, फास्ट बॉलर ऑलराउंडर की नीड है Pakistan को, आपको क्या लग रहा है कि फास्ट बॉलर ऑलराउंडर क्यों नहीं प्रोड्यूस हो पा रहा है?
देखिए, ये नेचुरली है, अल्लाह ताला का काम है और हमें हमेशा हार्ड वर्क करते रहना चाहिए और ढूंढते रहना चाहिए। Pakistan में बहुत टैलेंट है, बात वही आ जाती है कि आपने किन प्लेयरों को डेवलप करना है, पॉलिश करना है। यहाँ पे थोड़ी सी हम मार खा रहे हैं, हम थोड़ा सा नज़र पे चले जाते हैं कि जो परफॉर्म कर रहा होता है हम कहते हैं कि बस यही ठीक है, जब वो नहीं कर रहा होता तो वो बाहर हो जाए। जैसे फ़खर को देखें, अगर दो तीन महीने पहले देखें तो फ़खर बिल्कुल डिफरेंट थे। अब जब एशिया कप में अच्छा परफॉर्म नहीं कर सके तो अब ये मौका होता है प्लेयर को उठाने का। अब वहाँ प्लेयर को बैक चाहिए होती है। अब वहाँ अगर ये सपोर्ट करते हैं फ़खर को तो डेफिनेटली फ़खर परफॉर्म करेगा।
Definitely. Well, my last question is कि चूँकि ये World Cup इंडिया में है और Pakistan को इंडिया को भी फेस करना होगा, और जब भी Pakistan और इंडिया का मैच होता है तो एक प्रेशर होता है, लेकिन अब Pakistan इंडिया का मैच वो भी इंडिया में, तो डबल प्रेशर होगा। तो ख़ासकर फैंस, जो जज्बाती फैंस हैं, उन्हें क्या मैसेज देंगे?
देखिए, इंडिया की जो पिचेस नज़र आ रही हैं बड़ी फ्लैट नज़र आ रही हैं और थोड़ी सी फर्म है, इतनी मूवमेंट नज़र नहीं आ रही जैसे श्रीलंका में एक दो मैचों में हुई थी, और वेदर भी आपको पता है सिमिलर है Pakistan की तरह। और मेरे हिसाब से Pakistan काफ़ी फेवरेट होगी, कोई यहाँ पे ना ग्रास है पिच पे, ना मॉइस्चर है, ना कोई वेदर ऐसा क्लाउडी है, तो वहाँ पे कंडीशन वाइज Pakistan मैच हार गया। और यहाँ पे Pakistan के पास काफ़ी अपॉर्चुनिटी है, पर खेलना पॉजिटिव पड़ेगा। जिस पिच पे साढ़े तीन सौ चार सौ रन बनते हैं वहाँ पे आपको वो करने पड़ेंगे। अगर ये नहीं करेंगे तो फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, जैसे अभी वार्म मैच में आपने देखा।
फैंस के सपोर्ट के हवाले से बताएं कि फैंस गुस्सा ना करें, अपनी टीम को सपोर्ट करें हर हाल।
देखिए, ये तो अच्छी बात है, ऐसा होना नहीं चाहिए कि सपोर्ट ना करें, सपोर्ट करनी चाहिए, दुआ करनी चाहिए। Pakistan टीम कुछ भी कर सकती है और एक या दो मैच चाहिए होते हैं। आपको पता है कि अगर पूरे वर्ल्ड में अगर जितनी टीमें हैं, चार या पांच तो टॉप की टीमें हैं ये। Pakistan सेमीफाइनल तक पहुँचे और सेमीफाइनल को बड़ी अच्छी तरह हैंडल करे, एक क्लिक की बात है, तो आप फाइनल में पहुँचते हैं तो फाइनल में फिर अल्लाह मालिक है, कौन जीता है कौन हारता है।
ओके जी, thank you so much. Abdul Razzaq हमारे साथ मौजूद थे। अल्लाह हाफिज़।